आज की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं साइड बैक बटन कैसे हटाएं तो यहाँ पर अगर आपने अपने फोन में साइड में बैक बटन लगाया है आप इस तरीके से साइड से बैक कर रहे हैं तो इसे बंद कैसे करें इसे कैसे हटाएं तो यहाँ पर इसे हटाने के लिए आपको अपने फोन में नीचे के navigation buttons को लगाना पड़ेगा तो यहाँ पर अपने नीचे के button लगा कर आप gestures को या फिर इसे side back button को हटा सकते हैं तो इसके लिए आप अपने फोन की settings open करिए settings open करने के बाद नीचे आईए और नीचे आने पर ये additional settings आएगा तो यहाँ पर additional settings पर click करिए उसके बाद उपर आएगा ये system navigation तो यहाँ पर system navigation पर आप click करिए उसके बाद ऐसा page आएगा अगर आपको setting में ये नहीं मिलेगा तो यहाँ पर जब आप अपने phone की settings open करेंगे तो फिर उपर आएगा आपके settings में यह search बार यहाँ फिर यह settings सर्च करने के लिए तो इस पर आप click करिए और यहाँ पर type करिए system navigation इतना type करने के बाद आपकी setting में search में यह आएगा system navigation तो इस पर आप click करिए और यहाँ पर आप इस तरीके से आ सकते हैं तो यहाँ पर आने के बाद अब आपको मिलेगा यह buttons इसके side में gestures आएगा तो side back button को हटाने के लिए आपको जो यह मिलेगा buttons तो buttons पर आप click करिए buttons पर जैसे ही click करेंगे आपके नीचे के button वापस आ गए हैं तो अब यहाँ से side से back आप नहीं कर सकते हैं आपको नीचे के buttons यूज करने हैं back करने के लिए या फिर home screen पर आने के लिए तो इस तरीके से अपने phone में side back button हटाएं या फिर side back button gesture को remove करें अगर आपको यह वीडियो पसान्द आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें